Hello friends, welcome to our channel market Seekho ji. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार कंपनी के बारे में, जो कि मार्केट कैप वाइज तो बहुत ही ज़्यादा मिनी कैप है, लेकिन इस कंपनी के fundamentals बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और फ्रेंड्स, मैं आपको कंप्लीट इसका चार्ट भी दिखाऊंगा, ये कंपनी कैसी लग रही है। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और रेलिवेंट होने वाला है। और हाँ फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप भी हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ आपको मिलेगा हंड्रेड परसेंट जेन्युइन कंटेंट। तो फ्रेंड्स, विदाउट वेस्टिंग टाइम चलते हैं डायरेक्ट वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आइए डिस्कशन कर लेते हैं इस कंपनी के business model के बारे में कि ये कंपनी क्या काम करती है। जैसा कि वैसे आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि ये कंपनी का काम क्या है मेनली, फिर भी आइए डिटेल में डिस्कशन कर लेते हैं इस कंपनी के business model के बारे में, जिन फ्रेंड्स को नहीं पता। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो कंपनी है ना, मेनली ये मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। किस चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग? ice cream की, मिल्क प्रोडक्ट्स की, नमकीन की, बेकरी की, स्वीट प्रोडक्ट्स की। तो टोटली कंज्यूमर फेसिंग कंपनी है और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव इसका पोर्टफोलियो है, क्योंकि ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो एवरग्रीन है और आज के टाइम में और आने वाले टाइम में इन प्रोडक्ट्स का ट्रेंड बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे हमारी इकोनॉमी आगे बढ़ेगी और हमारा डिस्क्रिशन स्पेंड यहाँ से टेन टाइम्स होने वाला है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त बिजनेस है। देखिए जो ये कंपनी है, ये इनका जो बिजनेस वर्टिकल्स है, देखिए इन्होंने बता रखा है कि थ्री की बिजनेस वर्टिकल्स है, जिसमें कि मिल्क प्रोडक्ट्स हैं, फ्रोज़न फूड्स है, नमकीन है, और इसके अलावा देखिए जो सब सब सेगमेंट्स हैं कंपनी के, उसमें बेकरी प्रोडक्ट्स हैं, स्वीट्स हैं, फ्रोज़न वेजिटेबल्स हैं। तो काफ़ी अच्छा मेरे को इसका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो लगा। और कंपनी ने बता रखा है कि इनका जो रेवेन्यू आता है वो 91% रेवेन्यू तो मिल्क प्रोडक्ट से ही आता है, और 9% जो रेवेन्यू आता है वो अदर प्रोडक्ट्स जैसे नमकीन है, फ्रोज़न फूड्स है, वहाँ से ये जनरेट करती है। और कंपनी ने एक पार्टनरशिप भी कर रखी है। किन से पार्टनरशिप कर रखी है? जो ये बड़े-बड़े जो कंपनीज है ऑयल्स की, आई ओ सी एल है, बी पी सी एल है, एच पी सी एल है, कि हमारे प्रोडक्ट्स आप एक जगह से दूसरे जगह आप पहुंचा के दोगे, तो उसका इन्होंने पहले ही इन कंपनियों के साथ टाई अप कर रखा है। और इसके अलावा ब्रांड प्रेजेंस की अगर हम बात करें तो देखिए कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो मेनली थ्री ब्रांड से बिकते हैं। एक तो शीतल रिच शीतल है, एक है रिच क्रीम और एक है जेडोर। तो मेनली इन्होंने बता रखा है कि इनके जो मेन जो फेमस जो ब्रांड्स हैं वो एक तो शीतल है और एक जेडोर। तो ये मेनली दो ब्रांड्स हैं जिसके अंदर ये कंपनी डील कर रही है। और इसके अलावा देखिए कंपनी के कंपनी ने ये बताया कि ये गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान रीजन के अंदर वेल एस्टेब्लिश हो चुके हैं, इवन इसके अलावा एमपीज़ के अंदर भी।
तो मेनली कहाँ पर ये मेनली अपना फोकस कर रहे हैं अभी एट प्रेजेंट? गुजरात के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर, राजस्थान और मध्य प्रदेश। देखिए इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है पर डे की, तो ये बता रहे हैं कि दो लाख लीटर पर डे इनका आइसक्रीम प्रोडक्शन होता है। इसके अलावा देखिए जो मिल्क प्रोसेसिंग है वो eighty thousand litre per day होता है। इसके अलावा जो कैंडीज़ ये बनाते हैं तो इन्होंने बता रखा है कि सेवनटीन लाख प्लस कैंडीज़ एक दिन के अंदर ये बनाते हैं। और आइसक्रीम कप्स की अगर बात करें तो इलेवन लाख पर डे इनके आइसक्रीम कप्स ये मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। और इसके अलावा जो आइसक्रीम कोन्स होते हैं वो सेवन लाख पर डे ये आइसक्रीम कोन को प्रोड्यूस करते हैं। तो देखिए कितनी ज़्यादा हैवी क्वांटिटी के अंदर ये कंपनी प्रोडक्शन कर रही है और ये बहुत ही अच्छे साइन है कि कंपनी की डिमांड काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट्स की। और एट प्रेजेंट कंपनी ने क्या किया कि ये बिग बास्केट के अंदर ये कंपनी ने अपनी प्रेजेंस शो किया है और आने वाले टाइम के अंदर ये अपना जो बिजनेस है वो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर भी ये स्टार्ट करने वाले हैं। और इनको रिसेंट के अंदर एक अप्रूवल मिला था जिस जो कि एक्सपोर्ट इंस्पेक्शन काउंसिल की तरफ से है और ministry of commerce and industry और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक्सपोर्ट करने का भी इनको लाइसेंस मिल गया। तो कंपनी के लिए काफ़ी अच्छे ग्रोथ साइन है। और देखिए इन्होंने यहाँ क्लियर बता रखा है कि जो कंपनी के पास ज्योग्राफिकल फुटप्रिंट्स हैं मेनली, तो देखिए आपको ऊपर हमने बात की है कि ये गुजरात, राजस्थान, एमपी और महाराष्ट्र के अंदर डील करते हैं और कुछ कश्मीर के अंदर, और अब ये नोएडा यूपी के अंदर डील करने हैं। और इसके अलावा टेन प्लस नेशंस के अंदर ये कंपनी अपने जो बिजनेस है उसको काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंड कर रही है, जो कि यूएसए है, स्विट्ज़रलैंड है, सिंगापुर है, ऑस्ट्रेलिया है, अफ्रीका है, नेपाल। तो आप ये कह सकते हैं कि कंपनी का कंपनी अपने बिजनेस को इंटरनेशनल लेवल पर भी लेके जा रही है। तो ये कंपनी के ग्रोथ साइन बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छे लगे। और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की अगर हम बात करें तो देखिए कंपनी के पास काफ़ी अच्छा खासा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। जितनी अभी ये छोटी कंपनी है उस हिसाब से अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। तो जो कि फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी के अंदर फाइव सिक्सटी था और एट प्रेजेंट जो फाइनेंशियल ईयर 2022 के अंदर ये 652 हो चुका है। तो ये काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के अंदर इंक्रीज़ हो रहा है। और इसके अलावा देखिए कंपनी ने बताया कि वेस्टर्न रीजन के अंदर कंपनी के पास 50 सुपर स्टॉकस्टिक्स और इसके अलावा 430 डिस्ट्रीब्यूटर है और इसके बाद सेवन रिटेल पार्लर्स हैं और थर्टी थाउजेंड रिटेलर्स हैं और सिक्सटी डिस्ट्रीब्यूशन व्हीकल्स हैं कंपनी के पास। तो यानी ये कंपनी के पास सब कुछ है जो एक मिनी कंपनी को चाहिए होता है। आप ये कह सकते हैं कि ग्रोथ के लिए और अपने ब्रांड्स को प्रमोट करने के लिए तो अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, ग्लोबल फुटप्रिंट्स हैं और आने वाले टाइम में मुझे ऐसा लगता है कंपनी काफ़ी अच्छा करने वाली है। और इसके अलावा देखिए ये कंपनी यूएस के अंदर, यूएस मार्केट के अंदर भी अपनी प्रेजेंस शो कर रही है और मेनली जिस ब्रांड के साथ ये फोकस कर रहे हैं वो शीतल के नाम से ही फोकस कर रहे हैं और वहाँ पर भी ये आइसक्रीम और फ्रोज़न फूड्स के साथ ये अपने पोर्टफोलियो को डेवलप कर रहे हैं। और इसके अलावा देखिए कंपनी मेनली एक्सपोर्ट कर रही है माल कैलिफोर्निया के अंदर, यूएसए के अंदर, तो ये कंपनी का काफ़ी अच्छे ग्रोथ साइन है। तो ये थी मोटा मोटा एक कंपनी के बिजनेस के बारे में बात। आइए अब हम बात कर लेते हैं इस कंपनी के fundamental analysis के बारे में। तो देखिए कंपनी के fundamental analysis करते हैं तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो 672 का है, यानी बहुत ही मिनी कैप कंपनी है। और इसके अलावा कंपनी की जो फेस वैल्यू है वो टेन रुपीज़ है। और कंपनी का जो आर ओ है देखिए ट्वेंटी नाइन है और कंपनी का आर ओ सी है वो ट्वेंटी वन है, तो बहुत ही अच्छा है। और कंपनी के प्रॉफिट ग्रोथ देखिए फाइव हंड्रेड सेवनटीन परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ है, पिछले तीन सालों में सेवेंटी फोर परसेंट है और पिछले पाँच सालों में फोर्टी नाइन परसेंट है। और इसके अलावा देखिए जो कंपनी का जो पेग रेशियो है वो पॉइंट सेवन फोर है। आप हमेशा पेग रेशियो को ही कंसीडर किए कीजिए इंस्टेड ऑफ पी रेशो, क्योंकि पी रेशो की कोई ख़ास वैल्यू नहीं होती, लेकिन जो पेग रेशो है, अगर कोई कंपनी आपको पेग रेशो वन से नीचे अगर मिलती है तो काफ़ी अच्छा साइन होता है उसकी अर्निंग ग्रोथ का। और इसके अलावा कंपनी का जो कैश साइकिल है वो काफ़ी ज़्यादा मेरे को अच्छा लगा, क्योंकि कैश साइकिल जितना छोटा होता है, माइनस के अंदर होता है, तो काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसका 160 डेज़ है और इतनी छोटी कंपनी है। डेट टू इक्विटी रेशो ये वन से नीचे होना चाहिए, जो कि ऑलमोस्ट ये अपने डेट जो इसका जो डेट है वो ऑलमोस्ट जो लेवल हम देखते हैं कंपनी का उसी के आसपास घूम रहा है। तो कंपनी को आने वाले टाइम में डेट डिक्रीज़ करने की तरफ देखना चाहिए। और प्रमोटर होल्डिंग की अगर बात करें तो 65% की प्रमोटर होल्डिंग है, it's a very good sign. वो पिछले कुछ क्वार्टर्स के अंदर ये जो प्रमोटर होल्डिंग है ये काफ़ी इंक्रीज़ हुई है। और इसके अलावा प्लेजिंग की अगर बात करें तो ज़ीरो प्लेज है। और इंट्रिंसिक वैल्यू की अगर बात करें तो ये 227 की इंट्रिंसिक वैल्यू दिखा रहे हैं और कंपनी ट्रेड कर रही है 640 पे, तो थोड़ा सा स्लाइटली ये शेयर महंगा है मेरे हिसाब से, लेकिन जो पेग रेशो दिखा रहा है कि ये अभी वन से नीचे है तो इसको हम महंगा भी नहीं कह सकते।
और इसके अलावा देखिए अगर हम बात करते हैं तो कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर अगर आप गौर से देखेंगे तो कंपनी की सेल काफ़ी अच्छे ढंग से इंक्रीज़ हो रही है। 2015 के अंदर जो सेल 45 करोड़ की थी और मार्च टू 2022 के अंदर वही सेल 327 करोड़ की हो जाती है, तो काफ़ी अच्छा ग्रोथ है कंपनी के पास। और एट प्रेजेंट अगर हम नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो देखिए जो कि 2015 से शुरू हुआ और देखिए जहां ये नेट प्रॉफिट ज़ीरो था और आज कंपनी 24 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट कर रही है, तो काफ़ी अच्छा साइंस है। और अगर हम परसेंटेज की अगर हम बात करें तो देखिए कंपनी की जो पिछले पाँच सालों की सेल ग्रोथ है सिक्सटीन परसेंट है और पिछले थ्री सालों की बारह परसेंट है और एट प्रेजेंट जो ट्वेल्व मंथ्स हैं उसके अंदर ये कंपनी ने फोर्टी वन परसेंट की रेवेन्यू ग्रोथ की है। और प्रॉफिट ग्रोथ की अगर हम बात करें तो देखिए फोर्टी नाइन परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ है पिछले पाँच सालों में, पिछले तीन सालों में सेवेंटी फाइव परसेंट की, ओवरऑल फाइव हंड्रेड सेवनटीन परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ है। और कंपनी का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है देखिए पिछले पाँच सालों में एटीन है, पिछले तीन सालों में ट्वेंटी है और लास्ट साल में ट्वेंटी नाइन है। तो राइजिंग आर ओ ई है, it's a very good sign of growth. और अब मैं आपको टिकर फिनोलॉजी के अंदर लेके जाना चाहूँगा, तो देखिए आइए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इस कंपनी की रेटिंग के बारे में। और अगर आप रेटिंग देखेंगे तो काफ़ी अच्छी रेटिंग लगी मुझे, five out of four star की रेटिंग है और इतनी छोटी कंपनी है तो काफ़ी अच्छी रेटिंग इस कंपनी की मुझे लगी। और मैं आपको इसका बाद में अभी मैं चार्ट भी दिखाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए जो मेन रेशो हम देखते हैं, देखिए सेल ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो रही है, प्रॉफिट ग्रोथ काफ़ी अच्छा हो रहा है, आर ओ ई काफ़ी अच्छा है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी काफ़ी अच्छा है। और जो डेट टू इक्विटी रेशो है वो अभी हमने कंसीडर किया कि ये थोड़ा सा हमें लगता है कि ये थोड़ा कम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है ये रेशो मेरे को काफ़ी कंपनी का अच्छा लगा, जो कि हम कंसीडर करते हैं कि अगर वन से ऊपर हो तो काफ़ी अच्छा ये माना जाता है और इस कंपनी के अंदर ये वन से ऊपर ही है तो ये काफ़ी अच्छे साइंस हैं। इसके अलावा अगर आप प्रमोटर होल्डिंग्स के अंदर आएंगे तो आप एक बार नोट कीजिए कि जो कंपनी की जो प्रमोटर होल्डिंग है वो लगातार इंक्रीज़ होती जा रही है, तो यानी प्रमोटर्स को अपने बिजनेस पर काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट है। देखिए 21 सितंबर के अंदर ये 55.9 था, जो कि मार्च क्वार्टर आते आते ये 60 परसेंट हो गया और सितंबर 22 के अंदर ये 65 हो गया, तो काफ़ी अच्छे पॉजिटिव साइंस है इस कंपनी के लिए। और स्ट्रेंथ और लिमिटेशन की बात करें तो लिमिटेशन में एक ही पॉइंट आ रहा है कि कंपनी की जो जो रेवेन्यू ग्रोथ है उसके अंदर थोड़ी कमी आई है। और इसके अलावा देखिए अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें तो देखिए उन्होंने बता रखा है कि आर ओ काफ़ी अच्छा है, पेग रेशो की ये बात कर रही हैं, हालांकि ये पेग रेशो यहाँ और स्क्रीनर के अंदर डिफरेंट दिखा रहा है। और इसके अलावा देखिए कैश एफिशिएंसी साइकिल बता रही हैं, ये काफ़ी अच्छा है इस कंपनी का। और इसके अलावा गुड कैश फ्लो मैनेजमेंट की अगर हम बात करें, वही जो हमने बात की थी कि ये काफ़ी अच्छा इन्होंने कैश काफ़ी अच्छे ढंग से इन्होंने मैनेज किया हुआ है और हाई प्रमोटर होल्डिंग है। तो मोटा मोटा यही पॉइंट्स हैं फ्रेंड्स जो हमने अभी डिस्कशन की है। आइए अब हम technical के अंदर चलते हैं, तो उसके लिए मैं आपको लेके आना चाहूँगा। तो देखिए ये ओपन करके रखा हुआ है, तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो क्लियर <clears throat> तो ये ये जो पॉइंट है ये ये काफ़ी अच्छा सपोर्ट एरिया है इस कंपनी के लिए। यानी मोटा मोटा अगर हम बात करें तो ये जो एरिया ना, ये यानी अगर हम बात करें कि अगर हम बात करें 544 के आसपास जो एरिया है ये काफ़ी अच्छा सपोर्ट है। और कंपनी अभी अप ट्रेंड के अंदर इसका चार्ट दिखा रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि ये शेयर आने वाले टाइम में थाउजेंड प्लस जाना चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से कंपनी ग्रोथ कर रही है और मिनी कैप कंपनी है और काफ़ी अच्छा इसका चार्ट लग रहा है। और मैं आपको एक बार गूगल का चार्ट भी दिखाता हूँ इसके अंदर ताकि आपको बात समझ आ सके। तो देखिए ये गूगल का चार्ट है और सबसे बड़ी बात आप देखिए फ्रेंड्स, इस इस चार्ट के अंदर जो मुझे प्लस लगी वो ये है कि आ, अगर आप ये देखेंगे, देखिए 2019 से 21 तक ये multibagger पैटर्न ब्रेक इवन के अंदर रहा और यहाँ ब्रेकआउट आया और ये अब ये यहाँ से ये ब्रेकआउट आ गया है और ये अब ये चलना शुरू हुआ है और मेरे हिसाब से थाउजेंड प्लस आराम से जाना चाहिए शेयर। और फ्रेंड्स बेसिकली हम मेनली fundamental analysis के ऊपर जोर देते हैं, हम ज़्यादा सिर्फ चार्ट्स के ऊपर नहीं रहते हैं, क्योंकि हमें ये देखना है कि अंडरलाइंग जो बिजनेस है वो कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और कितना ज़्यादा उसमें दम है, ताकि हम इसको लॉन्ग टाइम तक होल्ड करके रख सकें। फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंपनी लगी मुझे। और देखिए जहाँ 2017 के अंदर ये कंपनी का जो प्राइस था वो 90 था, जस्ट 90, और एट प्रेजेंट अभी क्या चल रहा है 2022, और इसका जो प्राइस आ गया 639। तो यानी इतने कम टाइम के अंदर आप इसके एक बार रिटर्न देखिए, 609% की ये रिटर्न जनरेट करके दे चुका है। तो बहुत ही शानदार कंपनी है फ्रेंड्स।
हाँ फ्रेंड्स, ये वीडियो जस्ट एक फॉर एजुकेशन पर्पज़ है। आप कोई भी अगर पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर एक बार कॉन्टेक्ट कीजिए। ये हमारा एक पर्सनल ओपिनियन है और just to give you a genuine guidance ये वीडियो हम बनाते हैं ताकि आपको अच्छी से अच्छी कंपनी के बारे में हम बता सकें। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में एक और शानदार कंपनी के साथ। तब तक के लिए take care and thank you so much.